हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, IB का रिजल्ट का वेट बहुत से बच्चे कर रहे होंगे, तो आज के हमारे इस वीडियो में उन बच्चों को जो बच्चे टीयर वन की तैयारी कर रहे थे, टीयर वन में जिनको ऐसा लगता है कि मेरा हो जाएगा और वहां पे टीयर टू में नाम आ जाएगा, तो यहाँ पर मैं उन लोगों को सोर्सेज बताऊंगा कि वो कहां-कहां से अपनी तैयारी जो है अच्छे तरीके से कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्या करना है उसमें, कैसे करना है, पहले तो ये जान लो, पूरा वीडियो देखना कि क्या क्या करना है, चीजें नोट डाउन कर लेना कि मुझे शुरू से लेकर लास्ट तक क्या करना है। पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि ये फॉर्म कब आया था, कब इसका पेपर हुआ, कब इसकी डेट है और कब इसका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट कब आएगा मैं आपको बताऊंगा, सोर्सेज क्या रहेंगे वो दोनों मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको जो पोस्ट मिलेगी सोलह सौ पिचहत्तर मिलेगी, डेढ़ सौ या समथिंग इसमें पोस्ट एमटीएस की थी, बाकी सारी की सारी पोस्ट जो थी वो थी सिक्योरिटी असिस्टेंट की। ये हो गया क्लियर कि सबसे ज्यादा पोस्ट इसमें ऐसे की है, इसका पे लेवल थ्री था, एमटीएस का पे लेवल वन था। पे लेवल थ्री है तो आपकी सैलरी पैंतीस से चालीस हजार बन जाती है। चलिए पोस्ट हो गई आपको ऐसे और एमटीएस। देखिए अट्ठाईस जनवरी को ये फॉर्म स्टार्ट हुआ था चालू होना कि आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। हालांकि ये अठारह उन्नीस को आ गया था, लेकिन कुछ टेक्निकल गड़बड़ी हो गई थी, फिर IB ने बोला था कि हम लोग उसको एक हफ्ते बाद स्टार्ट करेंगे, तो अट्ठाईस जनवरी में स्टार्ट हुआ, सत्रह फरवरी तक ये फॉर्म चला था। सत्रह फरवरी के चलने के बाद हमको ये लग रहा था कि इसका जो एग्जाम होगा वो दो तीन महीने बाद होगा, तो मैंने भी खुद आपको अप्रैल बताई थी कि डेट अप्रैल में होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फरवरी तक इसकी डेट थी और अगले ही महीने सत्रह फरवरी को, सत्रह फरवरी तक डेट थी, सत्रह मार्च को इनका एक नोटिफिकेशन आता है कि तेईस तारीख से हमारा पेपर होगा। यानी कि जब इनका नोटिफिकेशन आया तो उसके बाद इन्होंने एक महीने तक फॉर्म, एक महीने या पच्चीस दिन तक फॉर्म चालू रखे, सत्रह तक। सत्रह के बाद इन्होंने अगली सत्रह यानी कि एक महीने के अंदर में एग्जाम भी करवा दिया। आप समझ सकते हो कि कोई एक जो नोटिफिकेशन है उसके एक महीने बाद आपको एग्जाम देखने को मिले जिसमें आपने तैयारी भी नहीं करी होगी, तो कैसा मिलेगा आपको? क्योंकि अगर पेपर हार्ड आपके लिए था तो सबके लिए था, ऐसा नहीं होगा कि किसी और के लिए आसान है वो पेपर। तो एक महीने की तैयारी बहुत कम बच्चों को मिली थी, तो यहाँ पे मेरिट कम जाने वाली है, क्योंकि मैंने जितने बच्चों से बात करी है सबका यहाँ पे क्या कहना है, पचास से साठ उनके नंबर आए हैं। आप मेरे जो वीडियोज है उसमें देख सकते हो, आपको सभी के सभी नंबर सत्तर से ऊपर आपको एक या दो बच्चा मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखना कि पेपर इतना हार्ड आया था कि बच्चे, देखो पहली बात तो ये कि टाइमिंग बहुत कम थी और उसमें मैथ्स और रीजनिंग टाइम कंज्यूमिंग थी कि बच्चा आगे बढ़ ही नहीं पाया। जिसके पचास से ऊपर नंबर है वो तो भाई बिल्कुल श्योर है कि उसका तो फेज टू में आएगा आएगा। और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देता हूं, देखिए फेज टू में नाम सबका आएगा, जो तीस परसेंट भी ले आएगा ना, पैंतीस परसेंट भी लेके आ जाएगा नंबर, पैंतीस नंबर वाला का भी यहाँ पे चांसेस हैं कि वो टीयर टू देगा। टीयर टू क्या है आप समझ लेना। यहाँ पे देखिए आपको पता है तेईस चौबीस में एग्जाम हुआ था, तेईस चौबीस मार्च में एग्जाम हुआ था, उनतीस को यहाँ पे आंसर की आ गई थी, उनतीस मार्च को आंसर की आ गई थी। और मैंने आप लोगों को ये बोला था कि पंद्रह अप्रैल से पहले इसका रिजल्ट भी आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब यहाँ पे एक न्यूज ये है कि जो इसका रिजल्ट आना है वो रिजल्ट कब बोला गया है, देखो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं, ये आपका बोला गया है अप्रैल के लास्ट वीक में। ये है एक ऑफिशियल न्यूज जो कि ये बोलता है कि अप्रैल के लास्ट वीक में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा IB का। ओके, तो ये चीज क्लियर होगी यहाँ पे आप लोगों की। अब दूसरी चीज यहाँ पे ये समझना कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या बोला हुआ है। नोटिफिकेशन में समझ लो, देखो ये नोटिफिकेशन में ना, अब यहाँ पे बहुत से बच्चे ये पूछे थे सर मुझे कौन सी लैंग्वेज बोलनी है। देख लो यहाँ पे नोटिफिकेशन खोलना, अपना एसआईबी देखना है। एसआईबी का मतलब होता है सब्सिडरी intelligence bureau का ऑफिस। वहां पर जिस, जैसे मान लो आपने गुजरात से भरा है तो गुजरात से नहीं भरा है, आपने अहमदाबाद से भरा है, तो आपको गुजराती या कच्छी आनी चाहिए। ये दो लैंग्वेज, आपको हिंदी आती है, आप बोलोगे मुझे सर मुझे हिंदी आती है, मुझे इंग्लिश आती है, कोई फर्क नहीं पड़ता इनको, इनको इन दो लैंग्वेज में आपका टेस्ट लेना है। ये चीज आप ध्यान में रखोगे सर मुझे तो ये दो लैंग्वेज नहीं आती तो पेपर की तैयारी मत करो, मत होना, फिर कोई बात नहीं, अपना टाइम वेस्ट करोगे आप। ये दो लैंग्वेज इन्होंने यहाँ पे लिखी है, अगर आप वहां पे जाकर ये बोलोगे कि सर मुझे तो हिंदी आती है तो नहीं होगा। पेपर टू में जो लैंग्वेज यहाँ पे लिखी है वही लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, उनमें से एक, सारी नहीं बोल रहे हैं, उनमें से एक आनी चाहिए। देखो जैसे हिंदी भोपाल से भरा है, मध्य प्रदेश वालों के लिए हिंदी है, बहुत बढ़िया है। चंडीगढ़ वालों के लिए हिंदी है, बहुत बढ़िया है। देहरादून वालों के लिए हिंदी है, बहुत बढ़िया। जैसे मैं देहरादून से हूं, अगर मैं देहरादून से ही हूं वैसे, तो यहाँ पे आप देखोगे कि मेरे लिए हिंदी है, तो मेरा जो टेस्ट होगा टीयर टू का वो हिंदी में होगा। अब मैं वहां पर जाकर ये बोलूंगा कि सर मुझे हिंदी नहीं आती, मुझे गढ़वाली आती है, मुझे कुमाऊनी आती है, मुझे नेपाली आती है, वो टेस्ट नहीं करवाएगा मेरा उसमें, वो उसको टेस्ट हिंदी में ही लेना है, वो आपकी बात नहीं सुनेगा। बहुत से बच्चे कमेंट ये करते हैं कि सर मेरे को कन्नड़ आती है लेकिन वहां पे कन्नड़ नहीं है, तो वो आपके लिए टेस्ट नहीं बदलेंगे कि आपको कन्नड़ नहीं आती बोल के आपके लिए टेस्ट बदल दिया जाएगा, ऐसा नहीं होगा। जो यहाँ पर लैंग्वेज है वो लैंग्वेज देख के जाओ, वो लैंग्वेज तैयार कर लो। पंद्रह बीस दिनों का आपके पास टाइमिंग है, फेज टू के लिए अभी एक महीने का टाइम है, बोलना चालू कर दो, क्योंकि बोलने की भी यहाँ पे टेस्ट होगा, प्रोफिशिएंसी टेस्ट में आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे अगर गंगटोक सिक्किम से आपने भरा तो नेपाली, भोटिया, लेप्चा, तिब्बतन, इसमें से एक लैंग्वेज आनी चाहिए। अब आप बोलोगे सर मुझे तो ये चारों नहीं आती, मुझे हिंदी आती है, तो आप नहीं दे पाओगे, आप फेल हो जाओगे, सीधा सीधा मैं डायरेक्टली आपको बोलता हूँ ये बात, ठीक है। अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि हिंदी आती है वहां पर चले जाओ हिंदी लेकर, ठीक है, वो सब चीजें नहीं करनी है। आपको पता है बहुत से बच्चे जब मैंने लास्ट वीडियो बनाई तो उसमें बोले सर मुझे तो ये आती नहीं, अब नहीं आती है तो फिर सिलेक्शन नहीं होगा। अब उसमें डायरेक्टली मैं क्या बोल सकता हूँ बताओ, आपके लिए तो वो पेपर अपना नियम कानून तो चेंज नहीं करेंगे ना एक बच्चे के लिए कि हाँ उसको अगर आती नहीं है तो मैं ये करूंगा। देखो यहाँ पे अब जो ऐसे के लिए जिन्होंने फॉर्म भरा है, ऐसे वालों का मेंस में दो पेपर होगा। एक पेपर तो है डिस्क्रिप्टिव वाला जो कि 500 वर्ड का होगा, जहां पे आपको लोकल लैंग्वेज जो कि डायलेक्ट है उसको आपने इंग्लिश में या फिर वाइस वर्सा, समझ रहे हो आप, आपको जैसे मैं देहरादून से हूं तो मेरा जो टेस्ट होगा वो हिंदी में होगा, हिंदी से मुझे इंग्लिश में कन्वर्ट करनी है, 500 लैंग्वेज का एक पैराग्राफ आएगा। सिंपली आप यहाँ पर समझ सकते हो, एक पैसेज है 500 वर्ड का, उसे लोकल लैंग्वेज या फिर वो लोकल लैंग्वेज में मुझे दे देगा और मुझे इंग्लिश या हिंदी जो भी मेरे राज्य की भाषा है, जो भी देहरादून में भाषा दे रखी है उसमें मुझे कन्वर्ट करना है। वाइस वर्सा लिखा हुआ है तो यानी कि ये कभी आपको हिंदी में भी दे देंगे या तो आपको आपको लोकल लोकल लैंग्वेज में भी दे देंगे, आपको उसे कन्वर्ट करना है। तो दोनों चीजें हो सकती है। मैं यहाँ पे बता सकता हूँ आपको दोबारा से कि अगर मान लो आपने बेंगलुरु से भरा है और वहां पे कन्नड़ कन्नड़ के लिए, तो आपको वो पचास पांच सौ नंबर का जो पैसेज है वो कन्नड़ में भी दे सकता है और या फिर आपको वो इंग्लिश में भी दे सकता है कन्नड़ ट्रांसलेट करने के लिए। या तो आपको कन्नड़ में दे सकता है ताकि आप उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, और या फिर आपको इंग्लिश में दे सकता है कि कन्नड़ में ट्रांसलेट करो। वाइस वर्सा लिखा है तो ऐसा होता है। अब यहाँ पे स्पोकन एबिलिटी, जो भाषा आपको पता है उसकी आपको बोलना भी आना चाहिए। ये नहीं कि सर मुझे सिर्फ आती है भाषा, नहीं, बोलनी भी आनी चाहिए। देखो लिखा हुआ है दस नंबर का टेस्ट होगा और लास्ट में जो ये है ना पेपर टू, पेपर टू की कोई वैल्यू नहीं है, सिर्फ आपने पास होना है। पेपर टू को सिर्फ पास होने के लिए पढ़ना आप लोग, मेरिट के लिए नहीं होगा। अब ये जो आपका ऐसे वाला है ना, ऐसे वाले में 50 नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू की तैयारी करना अच्छे से। इंटरव्यू की जब तैयारी के लिए जब डेट आ जाएगी तो उसकी तैयारी के लिए भी क्या क्या पॉइंट्स हैं मैं जरूर बताऊंगा आप लोगों को, पूरे के पूरे बताऊंगा कैसे कैसे इसमें इंटरव्यू होता है, क्या क्या पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। चलो ये हो गया। अब मैं आपको सोर्सेज बता देता हूँ, फ्री के सोर्सेज है, क्या करना है। देखो यहाँ पे ये है आपका क्रोम खुल गया। क्रोम खुलने के बाद यहाँ पे टाइप करना इंग्लिश न्यूज़पेपर, ठीक है, इंग्लिश न्यूज़पेपर, इंग्लिश वालों के लिए बता रहा हूं मैं, हिंदी न्यूज़पेपर वाले हिंदी न्यूज़पेपर कर लेना। ये हो गया आपका, ये आपका पहला ही खुल जाएगा, पहला ही खुल जाएगा आपका हिंदुस्तान टाइम्स। ये खुल गया आपका हिंदुस्तान टाइम्स। देखो यहाँ पे अब क्या करना, सीधा यहाँ पे एडिटोरियल खोल लेना। ये हो गया आपका एडिटोरियल। एडिटोरियल खोलने के बाद ये पहला वाला ही मान लो, ये वाला ही है, ये आपका ऐसे खुल जाएगा। और यहाँ पे आपको पैसेज मिल गया, ये पैसेज मिल गया आपको। यहाँ पे इस पैसेज को ट्रांसलेट कर लो। पहले तो इस पैसेज को आप कहीं पे कॉपी कर लो, उसकी आप हिंदी ट्रांसलेट कर लो, ठीक है। बहुत सारे ऐप है ऐसे जहां पे आपको हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट मिल जाएगा, वहां पे हिंदी में ट्रांसलेट कर लो। दूसरी चीज, जब आप इसे हिंदी में ट्रांसलेट करोगे तो चेक कर लेना कि मैंने कितना सही करा है, गूगल ट्रांसलेट कर लेना, कुछ भी कर लो, ठीक है। वैसे ही ये सेम आपको बोल रहा हूं मैं, आर्टिकल्स लिख लो यहाँ पे इंग्लिश, यहाँ पे ये सिंपली भी अगर आप लिखते हो कि फाइव हंड्रेड, जैसे यहाँ पे लिख दिया फाइव हंड्रेड वर्ड्स, ठीक है, five hundred words, five hundred words paragraph लिख दिया, कुछ पैराग्राफ इन इंग्लिश, ये देखो फॉर टाइपिंग, कोई बात नहीं, टाइपिंग के लिए है तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप इसे कर लो। ये हो गया आपके पास, आ गया 500 वर्ड का। ये क्या दिक्कत है इसमें, देखो यहाँ पे ये ऐसी चीजें हैं, कोई बात नहीं, आपने चीजें देखनी है, ठीक है। यहाँ पे आ नहीं रहा है देखो, ओके।
देखो यहाँ पे ये है आपको कुछ ऐसे, ये आपको ऐसे मिल जाएगा, ये 500 वर्ड के फ्री में है। यही चीज आप हिंदी में लिख लो, यही चीज आप इंग्लिश में लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। न्यूज़पेपर का आप यहाँ पे एडिटोरियल देखना, न्यूज न्यूज़पेपर में सिर्फ और सिर्फ एडिटोरियल देखना है आपने, ठीक है। सोर्सेज मैंने आपको बता दिए, हिंदी के लिखना, हिंदी पैराग्राफ 500 वर्ड, बस उसे ट्रांसलेट कर देना। गूगल में आप जाओ, गूगल में आप ट्रांसलेट कर दो, बांग्ला भाषा में भी, पंजाबी भाषा में भी, कन्नड़ भाषा में भी, मलयालम भाषा में, सारी भाषा में आपको मिल जाएंगे। देख लेना कि मैंने सही करा है कि नहीं करा है, वहां पर आप लोग चेक कर लेना। 90% से अबव सही करने की कोशिश करना, 90% एक्यूरेसी लेके आना, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, सोर्सेज मैंने आपको बता दिया, रिजल्ट मैंने आपको बता दिया कि अप्रैल के लास्ट में आ जाएगा। फेज टू की मैं अभी आपको बता सकता हूँ डेट क्या आएगी, जैसे ही आएगी फेज टू के लिए मैं आपको जरूर इंफॉर्मेशन दूंगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।